नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel. आज है ट्वेंटी सेकंड फेब्रुआरी मंडे, यानी UPSC प्रीलिम को करीब 125 दिन के आसपास बाकी हैं, नियरली फोर मंथ्स। कुछ लोग अभी भी ऐसे टशन में है कि नहीं वो तो नोटिफिकेशन आएगा फिर हम अप्लाई करेंगे फिर हम पढ़ाई करेंगे, तो भाई ऐसे आशिकों का तो कोई कल्याण हो नहीं सकता। बाकी सबके लिए देखते हैं कि आज इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन पर सिर्फ एक एग्ज़ाम की काम की चीज़ है। इंटरनेशनल रिलेशन में Uthuru Thila Falhu यानी UTF, ये मालदीव्स में एक पोर्ट यानी बंदरगाह है जिसको भारत डेवलप करेगा ताकि मालदीव की डिफेंस फोर्सेस की कैपेसिटी और बढ़े और वहाँ रीजनल HADR यानी Humanitarian Assistance and Disaster Relief, मानवता के लिए आपदा प्रबंधन में जो भारतीय नेवी को भेजा जाता है अलग अलग देशों में, कहीं बाढ़ आ गई, सुनामी आ गई, कहीं पर सिविल वॉर चल रहा है और हमने लोगों को रेस्क्यू करना है, तो बीच में ये Naval पोर्ट हो तो हमारे ट्रूप्स वहाँ जा सके, जो भी अपने शिप में डीजल भरना हो, ब्रेक ऑयल चेंज करना हो, सुविधा रहे। हाँ, तो प्लेसेस इन न्यूज़ में क्या याद रखना है, Uthuru Thila Falhu ये श्रीलंका का पोर्ट नहीं है, इसको चाइना डेवलप नहीं कर रहा है, ये मालदीव्स का पोर्ट है और इसको भारत डेवलप कर रहा है। और ये सिर्फ एक ही लाइन में करना है। अभी इसमें भी कुछ लोग आधे घंटे की सब जेम्स बॉन्ड टाइप की वीडियो बनाना शुरू करेंगे तो वो एग्जाम के लिए काम करने। इसके अलावा पेज वन पर जो भी चीज़ें हैं सब ट्रांजिशनल बॉल बाय बॉल है जो अभी काम करनी। फॉर एग्जाम्पल पचास साल और उससे ऊपर की उम्र वाले सीनियर सिटीज़न, वरिष्ठ नागरिकों का वैक्सीनेशन टीकाकरण शुरू होगा, लेकिन उसमें सबके लिए फ्री नहीं होगा, कुछ लोगों ने उसकी फीस देनी होगी, लेकिन ये सब अभी गवर्नमेंट प्लान कर रही है, तो जब होगा तो फाइनल देखेंगे। उसी तरह कुछ समय पहले सरकार ने सब कॉलेज यूनिवर्सिटी को कहा था कि अगर आप कोई इंटरनेशनल वेबिनार कर रहे हैं जिसमें इंटरनल सिक्योरिटी जम्मू कश्मीर की बात होने वाली है तो पहले हमसे परमिशन लेनी होगी। फिर सब एकेडमिशियंस ने उसका विरोध किया, तो अब सरकार सोच रही है कि उसको हम थोड़ी गाइडलाइन चेंज करेंगे। तो ये भी क्या है, ट्रांजिशनल बॉल बाय बॉल चल रहा है, अल्टीमेटली जो फाइनल आए तब देखेंगे। बाकी तो वही किसान, कोरोना और Puducherry में राजनीतिक धमाल जारी है। आगे बढ़ो, पेज टू थ्री फोर फाइव में आज एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। पेज सिक्स Columns, वैसे तो आज पेज सिक्स और सेवन के कॉलम में भी एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। सबसे पहले लेफ्ट साइड पर दो दो पैराग्राफ के कॉलम, तो वही घिसा पीटा ऑस्ट्रेलियन सरकार और फेसबुक के बीच न्यूज़ मीडिया हाउसेस को एडवर्टाइजमेंट का कितना रेवेन्यू देना है उसकी तू तू मैं मैं जारी है। भारत और चीन की सेनाएं ईस्टर्न लद्दाख में डिसएंगेज हो रही है उस पर, लेकिन उसमें भी नया कुछ जानने को नहीं। पेज सिक्स के बड़े कॉलम में विक्रम पटेल लव जिहाद के बारे में सब लिखा है, लेकिन जानने लायक कुछ नया नहीं। फिर प्रिया रमानी एमजे अकबर केस में मी टू वाली कॉलम, लेकिन उसमें भी आज नया जानने लायक कुछ नहीं।
आगे बढ़ते हैं पेज सेवन, Economy के बारे में column a year of cautious optimism. कुल मिलाकर बात ये की है कि Economic Survey जो बोलता है कि करीब 11% ग्रोथ आ जाएगा और वी शेप रिकवरी होगी, लेकिन ये ये कारणों से ग्रोथ थोड़ा कम रहेगा, तो हमने ऑप्टिमिज्म रखना चाहिए, लेकिन ज़रा सावधानी के साथ। लेकिन इसमें नया जानने लायक कुछ नहीं, वही सब पुराने मुद्दे को रिपीट किया जा रहा है। फिर एक फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर जूलियो रिबेरो की कॉलम कि भीमा कोरेगांव केस, वो क्या था वो मेरे ख्याल से मैंने दिसंबर में ही पढ़ा दिया था, एक्सेल फाइल में देख लेना। तो उसमें कुछ लोग बोल रहे हैं कि भीमा कोरेगांव में जो एक्टिविस्ट अरेस्ट किए थे उनको फ्रेम किया जा रहा है, सबूतों के साथ कोई छेड़छाड़ हो रही है, टेम्परिंग विद द एविडेंस. तो उसमें एक जेसुइट प्रीस्ट स्टैन स्वामी को अरेस्ट किया था, लेकिन चर्च की जो आइडियोलॉजी होती है वो माओइस्ट आइडियोलॉजी से मेल नहीं खाती, तो ये सब जम नहीं रहा है कि वो कैसे इन सौ लोगों के साथ अरेस्ट किया गया और एविडेंस को प्लांट किया है कि नहीं। ये सब पूरी जो चर्चा चल रही है मित्रों, ये कुछ एग्जाम के लिए काम की नहीं, सिवाय कि कोई सुप्रीम कोर्ट का बड़ा जजमेंट आ जाए। तो आगे बढ़ो। तीसरा कॉलम है वैक्सीनेशन के बारे में कि लोगों में अभी भी चिंता है कि इफ़ेक्टिव है कि नहीं, एप्रीहेंशंस, और उसके लिए हम कैसे उनका कॉन्फिडेंस जीते। लेकिन यहाँ पर भी जो कॉलम लिखी गई है कुछ जोरदार मुद्दे नहीं कि दिल बाग बाग हो जाए और मुझे एक्सेल फाइल में उसकी डेटा एंट्री करने का मन हो। पेज एट राशि भविष्य काम का नहीं। पेज नाइन साइंस टेक्नोलॉजी के समाचार, कोरोना में Herd Immunity. अब ये Herd Immunity क्या है वो भी हमने आगे पढ़ लिया था एक्सेल फाइल में, कंट्रोल एफ दबा के फाइंड कर लो। हाँ, तो Herd Immunity में एम्स के डायरेक्टर का ये कहना है कि भारत में Herd Immunity हासिल करना थोड़ा मुश्किल है। उसके उन्होंने दो तीन कारण बताए कि पहला, ये इंग्लैंड में, साउथ अफ्रीका में वायरस के नए नए म्यूटेशन पाए जा रहे हैं जो भारत में आ रहे हैं, तो हमारे बॉडी में कोई एक प्रकार के कोरोना वायरस की इम्यूनिटी हो भी गई हो तो ये दूसरे वाले से हम शायद ना लड़ पाए, तो वापस वो जीरो से ही स्टार्ट होगा। दूसरा, अगर आपको कोरोना का माइल्ड इन्फेक्शन है, मध्यम या नरम तीव्रता वाला संक्रमण है, तो आपके शरीर में उस वायरस के खिलाफ जो एंटीबॉडी डेवलप हुई होगी उसकी भी क्वांटिटी मात्रा कम होगी, तो वो तो शायद थोड़े हफ्तों में या महीनों में वो सब एंटीबॉडी शरीर से वापस चली जाएंगी। तो फिर आपको परमानेंट इम्यूनिटी आपके पास नहीं, तो इसी तरह दूसरे लोगों के पास नहीं, तो Herd Immunity डेवलप नहीं होगी। और हर Herd Immunity डेवलप करने के लिए कम से कम 50 टू 60 परसेंट आबादी के पास ऐसी एंटीबॉडी परमानेंटली होना ज़रूरी है। तो इन कारणों के चलते भारत में Herd Immunity डिफिकल्ट है। मित्रों, कल या परसों हमने देखा था नीति आयोग एक ड्राफ्ट पॉलिसी फॉर माइग्रेंट्स बना रहा है। तो आज इंडियन एक्सप्रेस ने अलग अलग प्रोफेसर और पॉलिटिशियंस से पूछा कि आप क्या सोचते हैं। अब ये लोग जो सोचते हैं वही घूम फिर के मुद्दे वही सोचते हैं जो कल हमने पॉलिसी में पढ़े थे, तो नया जानने लायक कुछ नहीं। हालांकि आप पढ़ सकते हैं अपना इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए। तीसरा, वो उत्तराखंड और उसमें चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो फ्लैश फ्लड हुए थे उसका रिसर्च चल रहा है, खैर कुछ फाइनल निकल के आए तब देखेंगे।
पेज टेन एक्सप्लेन सीरीज़, एक तो ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक की सीबीआई क्यों जांच कर रही है इलीगल माइनिंग केस में, ऐसी ये पॉलिटिकल टाइप की चीज़ें एग्जाम के लिए काम की नहीं। दूसरा, Puducherry में लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी को हटाया गया, तो Puducherry में अब ट्रस्ट वोट यानी वो विश्वास मत चीफ मिनिस्टर ने हासिल करना होगा, वरना सरकार गिर जाएगी कि नहीं, उसकी सब चर्चा। हालांकि वो मेन चीज़ नहीं है, जानने लायक चीज़ है नॉमिनेटेड एमएलएज। 1962 में भारत ने France के साथ संधि की और ये Puducherry, Karaikal, Mahe, Yanam ये सब भारत का हिस्सा बना। तो उस वक्त होम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री ने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करवा के कुछ आर्टिकल 239A इंसर्ट किया, जिससे ये Puducherry भारत का यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश बना। और उसमें कुछ ऐसे प्रावधान है कि Puducherry की विधानसभा में 30 इलेक्टेड एमएलए होंगे चुने गए जन लोगों द्वारा, और 3 नॉमिनेटेड एमएलए होंगे नामांकित, और उनको नॉमिनेट कौन करेगा तो केंद्र सरकार करेगी। और इसके बारे में अलग-अलग केस भी हुए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि केंद्र सरकार अपनी मर्जी से 3 एमएलए को नॉमिनेट कर सकती है। उसमें उन्होंने Puducherry की जो सरकार होगी, यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट, तो उधर कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो या कोई, उनको कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं। और ऐसे जो सदस्य होंगे वो Puducherry के Budget में भी वोटिंग कर सकते हैं और ऐसे नो कॉन्फिडेंस मोशन, अविश्वास प्रस्ताव में भी वोटिंग कर सकते हैं। तो अब देखने वाली बात होगी कि ये केंद्र सरकार के जो एमएलए हैं वो कैसे क्या करते हैं और इसकी सरकार गिरेगी कि नहीं वगैरह वगैरह। खैर, जो मेन चीज़ जानने लायक थी वो थी नॉमिनेटेड एमएलएज। केंद्र सरकार उनको नामांकित करती है, राज्य सरकार को कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं, और ये लोग भी Budget और नो कॉन्फिडेंस मोशन में वोट कर सकते हैं। Those were the main things, तो हमने जान लिया। तीसरी एक्सप्लेन सीरीज़ है साइंस टेक्नोलॉजी के बारे में। बेंगलुरु के साइंटिस्ट ने एक नया मटेरियल डिस्कवर किया है, Silver Antimony Telluride. इसकी खास बात यह है कि वो थर्मो इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्जेशन कर सकता है। थर्मो यानी उष्मा, गर्मी, इलेक्ट्रिक यानी बिजली। तो जैसे आप लैपटॉप पे काम करते हैं, लैपटॉप गर्म हो जाता है, तो वो जो उसकी गर्मी है उसकी मदद से आप मोबाइल फ़ोन चार्ज कर सके। या आप मोबाइल यूज़ करते हैं, मोबाइल गर्म हो जाता है, तो उसकी गर्मी से आप ये स्मार्ट वॉच चार्ज कर सके। ऐसी थर्मो इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्जन हो सकती है इस Silver Antimony Telluride से। हालांकि ये वैज्ञानिकों ने ये भी पाया कि सिल्वर की जगह अगर हम लोग लेड इस्तेमाल करें तो ये और बेहतरी से काम कर सकता है, लेकिन लेड वो चाहे पाइपलाइन में यूज़ करे या इस जगह पर, वो एनवायरनमेंट के लिए खतरनाक है। So better to go with silver. तो साइंस टेक एमसीक्यू में जाने लायक चीज़ें।
और साथ ही साथ achievement of Indians in science technology, ऐसा General Studies mains paper three का मुद्दा है। तो अभी समझो अगले साल कुछ पूछा जाए तो ज़्यादातर लोग तो इसी में कूद पड़ेंगे कि फाइज़र की वैक्सीन पंद्रह सौ रुपये या उससे भी महंगी और भारत के वैज्ञानिकों ने ये जो कोविशील्ड और कोवैक्सीन बनाई वो तीन सौ रुपये में मिल जाती है। तो वो एक बात हुई। उसके अलावा फिर आप इसरो और स्पेस टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, फिर ऐसी कुछ फिजिक्स, इलेक्ट्रिसिटी, मोबाइल बैटरी वगैरह की बात भी करें, then you can get more marks. एक ही जगह घुस नहीं जाना कि सिर्फ और सिर्फ इसरो की बात हो या सिर्फ और सिर्फ कोरोना वैक्सीन की बात हो। मित्रों, साइंस का ही नाम लिया है तो दो तीन और समाचार इधर उधर बिखरे थे, साथ में देख लेते हैं। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जिसमें अलग-अलग देश के एस्ट्रोनॉट जाके स्पेस का ऑब्जर्वेशन करते हैं, तो उनको भी जो अनाज पानी और योयो हनी सिंह के नए गानों की डीवीडी भेजनी हो तो उसके लिए सप्लाई शिप जाता है। ऐसा ये सप्लाई शिप, उसका नाम रखा है S S Katherine Johnson, क्योंकि ये कैथरीन जॉनसन नासा की पहली अश्वेत महिला मैथमेटिशियन थी जिसने एक ज़माने में बहुत सारे रिसर्च किए थे और पिछले साल 101 वर्ष की उम्र में उसका देहांत हुआ था। और हॉलीवुड मूवी हिडन फिगर्स भी उसकी जीवन पे बनी है। So Katherine Johnson personally news क्या है? नासा ब्लैक वुमन मैथमेटिशियन और उसके नाम पर एक सप्लाई शिप जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जा रहा है। और साइंस के चौथे समाचार जीनेटिक डीएनए क्लोनिंग के बारे में, Black footed ferret, ये गिलहरी जैसा दिखने वाला एक जानवर वैसे नॉर्थ अमेरिका का है, लेकिन 80 के दशक में ही ये एक्सटिंक्ट नाशप्राय हो गया था। तो ऐसा 1988 में जो आखिरी फेरेट होगा उसके सब डीएनए मटेरियल से साइंटिस्ट ने उसका एक जीनेटिक क्लोन बनाया है और इस क्लोन बेबी का नाम है एलिजाबेथ एन। इसके अलावा बहुत सालों पहले कुछ डोल, डॉली शिप क्लोन हुआ था, वो एनसीईआरटी क्लास 11-12 की बायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी के चैप्टर में आप सब देख लेना। एक दो बार UPSC में ऐसे प्रश्न निकले थे। खैर आगे बढ़ते हैं। पेज 11 पे फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन एन के सिंह के बारे में इंटरव्यू है। कुल मिला के उन्होंने वही सब बातें की हैं कि नए रिपोर्ट में क्या कहा गया और इतने परसेंटेज टैक्स डेवोल्यूशन और वो डिफेंस मॉडर्नाइजेशन का ये नॉन लैप्सिबल फंड वगैरह वगैरह, जो मेन बातें हमने पहले भी जान ली थी और आगे win twenty one C S P series में भी देख लेंगे। तो ये पूरी एक पेज भर के जो इंटरव्यू है हम लोग पढ़े तो इसमें नया जानने लायक तो कुछ खास नहीं है जो आप पहले से शायद नहीं जानते या कॉमन सेंस से जो मुद्दे नहीं जोड़ सकते। हालांकि सबसे दिलचस्प चीज़ इसमें पढ़ने लायक है वो एथिक्स ऑफिसर लाइक क्वालिटी। ये इंडियन एक्सप्रेस जर्नलिस्ट ने एन के सिंह, जो कि एक ज़माने में IAS ऑफिसर भी थे, उनको इंटरव्यू के अंत में पूछा कि आपको ये ग्रेटा थनबर्ग की सहेलियां जिनको पुलिस ने पकड़ लिया, इस पर आप क्या सोचते हैं? तो एन के सिंह का जवाब ये रहा, I do not know the full facts of this case, और मीडिया में इसमें जितना चल रहा है उसमें फैक्ट कितना है और कितना ओपिनियन और इंटरप्रिटेशन और स्पेकुलेशन है, वो सब अलग अलग स्टोरी और वर्जन चल रहे हैं। So therefore I am unable to comment on this. तो इसमें से हमने क्या सीखना है? मैंने पहले भी कई बार कहा था, ऑफिसर का काम है डिसपैशनेट एनालिसिस ऑफ फैक्ट्स, तथ्यों का विश्लेषण करना, भावुक होके बोलना कि नहीं वो देश विरोधी है या देशभक्त है या एक्स वाई जेड, जब तक पूरे फैक्ट्स आपके सामने ना हो कुछ भी कहना मुश्किल। तो अभी तो पुलिस चार्जशीट बनाएगी, कोर्ट में जाएगा, फिर हमें और पता चलेगा। So that is the officer like quality. हर चीज़ पर पहले से ओपिनियन बना लेना और कोई आपको जर्नलिस्ट पूछे या सोशल मीडिया में सवाल करे और उसका जवाब देने बैठ जाना, that is not officer like quality. मित्रों, ये General Studies Mains Ethics paper four में एक और भी मुद्दा है, Corporate Governance, कॉरपोरेट शासन। तो Corporate Governance का एक मुद्दा ये होगा कि नीचे शेयर होल्डर होते हैं, उसके ऊपर उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कंपनी की सारी नीतियाँ तय करते हैं। उसमें से एक नीति वो ये भी तय करते हैं कि कौन सी पार्टी को चुनाव में फंडिंग देना है, इलेक्शन फंडिंग। और इस सारी इलेक्शन फंडिंग के चलते ही वो सब कॉरपोरेट कंपनियां एक प्रकार से प्रेशर ग्रुप का काम करती है कि फिर वो सरकार पर दबाव बना के अपनी नीतियाँ मनवाएंगी कि हमारे लिए ये कानून बनवाइए, हमारे जीएसटी में इतना कम करवाइए वगैरह। तो पता चला अमेरिका की बड़ी बड़ी कंपनियां जो पहले रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट्स को करीब डेढ़ लाख डॉलर से ज़्यादा पर कैंडिडेट वो डोनेशन देती थी चुनाव लड़ने के लिए, उसको जनवरी में कम करके डेढ़ लाख से कम करके सिर्फ पंद्रह हज़ार कर दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि ये रिपब्लिकन कैंडिडेट्स उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को बहुत सपोर्ट किया था जब डोनाल्ड ट्रंप ये बोल रहा था कि चुनाव में धांधली हुई है, पोस्टल बैलेट में ये गलत हुआ है। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अपने समर्थकों से जो अमेरिकी पार्लियामेंट में धमाल करवाई और डोनाल्ड ट्रंप को इम्पीच करने की जो कोशिश हुई महाभियोग, उसमें भी इन लोगों ने उसके फेवर में वोट करके डोनाल्ड ट्रंप को बाइज्जत बरी करवा दिया। ये सब देखते हुए ये बड़ी कुछ अमेरिकन कंपनियों ने या तो उनको खुद हृदय परिवर्तन हो गया या फिर उनको लगता है कि ऐसे लोगों को फेवर करेंगे तो जो लोग ट्रंप के विरोधी है वो हमारे प्रोडक्ट्स नहीं खरीदेंगे, बैड मीडिया पब्लिसिटी होगी, जो भी कारण। लेकिन इसके चलते उन्होंने चुनाव का फंडिंग डेढ़ लाख डॉलर से काट के पंद्रह हज़ार से भी कम कर दिया है। तो इसमें से हमने क्या सबक लेना है? सबक इसमें यह है कि अगर भारत में भी बहुत सारे नेता जो हेट्रेड, इंटॉलरेंस, डिविजिव पॉलिटिक्स करते हैं, उनको ये बड़ी बड़ी कंपनियां अगर चुनाव फंडिंग में पैसा कम कर दे तो अपने आप पॉलिटिक्स में थोड़ी सुधार हो सकती है। तो ये सब सोचने लिखने के मुद्दे। खैर आगे बढ़ते हैं, page twelve world news. World news में वो स्पेस स्टेशन में ब्लैक मैथमेटिशियन ऑफ नासा, वो तो हमने देख लिया। फिर ये Black footed ferret, उसके बारे में भी हमने पढ़ लिया। बाकी आज इंटरनेशनल न्यूज़ में कुछ काम का नहीं, वही सब म्यांमार, ईरान, अमेरिका में ट्रंप, इनके धमाल जारी है। लीबिया के इंटीरियर मिनिस्टर पर किसी ने अटैक किया, जेम्स बॉन्ड टाइप की खबरें काम की नहीं। अमेरिका में एक ब्लैक राइट एक्टिविस्ट, अश्वेत अधिकारों का आंदोलन करने वाला व्यक्ति था मालकॉम एक्स, उसकी हत्या हुई थी, उसमें एफबीआई का रोल था, ऐसा उसके परिवार वाले अब आरोप लगा रहे हैं, लेकिन ये भी सब अपने लिए काम का नहीं। आगे बढ़ते हैं पेज थर्टीन, Economy में आज काम की चीज़ सिर्फ एक थी कि ये अमेरिका की कंपनियों ने डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर टाइप के रिपब्लिकन कैंडिडेट्स का वोटिंग फंड कम कर दिया। उसके अलावा जो भी समाचार है Economy में वो सब आज काम के नहीं, क्योंकि वो ट्रांजिशनल चीज़ें हैं। जैसे कि इंग्लैंड में नया Budget पेश होगा, उसमें बिजनेस टैक्स 19% से बढ़ा के 23% बढ़ाने की कुछ बात चल रही है, लेकिन वो असल में पास होने दो तब हम देखेंगे कि कैसे बड़ी कंपनियों पर ज़्यादा टैक्स लगा के सरकार कोरोना रिलीफ के लिए पैसा मोबिलाइज कर सकती है। उसी तरह भारत के फाइनेंस मिनिस्टर की कुछ इंटरव्यू की हमने Budget में प्राइवेट सेक्टर की बहुत मदद की है। फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट राज्य कक्षा के मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, उनकी इंटरव्यू की कैसे सरकारी बैंकों का प्राइवेटाइजेशन करने का हम सोच रहे हैं, लेकिन ये सब ball by ball commentary type की चीज़ें। तीसरा, captive coal mining. Captive coal mining मतलब सपोज टाटा को या अदानी को कोयला खनन के अधिकार दिए जाएं, लेकिन ये शर्त के साथ कि उसमें से जो कोयला निकाला आपने वो सिर्फ और सिर्फ आपकी टाटा स्टील या अदानी इलेक्ट्रिसिटी उसके लिए आपने यूज़ करना है, वो कोल आप किसी और को मार्केट में नहीं बेच सकते। तो ऐसा अपने उपयोग के लिए ही आप ये कर सकते हैं, उसको हम कहते हैं कैप्टिव माइनिंग। तो उसमें से जो निकला वो कोयला दूसरे को बेच सकते हैं कि नहीं, उस पर हम क्या सुधार लें। तो इस बारे में केंद्र सरकार ने अलग-अलग मंत्रालयों का और राज्य सरकारों का ओपिनियन मांगा है। तो अभी ओपिनियन मांगा है, वो आएगा, कुछ कानून में सुधार होगा तब उसको हम पढ़ेंगे। हर चीज़ आए तो तुरंत घुस जाके पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं भाई, आगे बढ़ो। Page 14 sports, Australian Open, तो वीमेन में कौन जीता, मिक्स डबल में कौन जीता, वो हमने कल पढ़ लिया था। और आज अब आखिरी समाचार उसमें पढ़ना था कि मेन सिंगल किसने जीता, तो जवाब है नोवाक जोकोविक, और वो रशिया का खिलाड़ी नहीं है, वो सर्बिया का खिलाड़ी है। और उसने किसे हराया ये भी याद रखना है हमने, दानिल मेडवेदेव, और वो रशिया का खिलाड़ी है। ये जोकोविक की नाइन्थ नौवें नंबर की जीत थी Australian Open में, और कुल मिलाकर उसने 18 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। हालांकि total number of grand slams की हम बात करें तो रॉजर फेडरर और राफेल नादाल से अभी वो थोड़ा पीछे है, लेकिन वो उनसे आगे बढ़ भी सकता है अगर डेली वो ट्रेनिंग करे, अपनी फिटनेस पे ध्यान दे, व्हाट्सएप, टेलीग्राम और पबजी में टाइम वेस्ट नहीं करे, और अगले साल Australian Open का नोटिफिकेशन कब आएगा उसकी चिंता किए बिना वापस से वो अपनी ट्रेनिंग में लग जाए। तो ये था सोमवार का न्यूज़पेपर।